हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल UP Exam Crazer में। दोस्तों, आज के वीडियो में हम वर्तमान में कौन क्या है ये जानेंगे और ये जो अपडेट है वो अक्टूबर 2020 का है, ठीक है। और आपको बता दें कि जो भी क्वेश्चन हम आपको बताएंगे उससे रिलेटेड फैक्ट भी हम आपको बताते चलेंगे। तो जिस जिस क्वेश्चन से जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं तो उतने हम सारे के सारे क्वेश्चन आपको बताते चलेंगे। तो इससे क्या होगा कि आपका जो है करंट अफेयर के साथ साथ gk का भी पार्ट आपका कवर होता जाएगा, ठीक है। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा क्योंकि इससे जो है हर एक कॉम्पिटिटिव एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं और आने वाले इंटरव्यू में भी आपके लिए ये इम्पोर्टेंट रहेगा, ठीक है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है भारत की राष्ट्रपति। तो वर्तमान में भारत के राष्ट्रपति जो हैं रामनाथ कोविंद हैं, ठीक है। अब रामनाथ कोविंद राष्ट्रपति हैं तो ये कौन से नंबर के राष्ट्रपति हैं? तो ये चौदहवें नंबर के राष्ट्रपति हैं, ठीक है। अब राष्ट्रपति से कौन-कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं ये देखिए, ठीक है। सबसे पहले बनता है आर्टिकल कि किस आर्टिकल के तहत जो है राष्ट्रपति की नियुक्ति की जाती है। तो 52 बावन आर्टिकल के तहत जो है आर्टिकल नंबर बावन के तहत राष्ट्रपति बनाए जाते हैं। अब जो राष्ट्रपति होते हैं उनसे एक क्वेश्चन ये भी बनता है कि जो राष्ट्रपति होता है वो प्रथम नागरिक होता है, ठीक है। ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है कि भारत का प्रथम नागरिक कौन है, तो राष्ट्रपति जो है वो प्रथम नागरिक होता है, ठीक है। अब प्रथम राष्ट्रपति कौन थे भारत के? तो राजेंद्र प्रसाद प्रथम राष्ट्रपति थे, ठीक है। अब एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट और बनता है कि जो राष्ट्रपति होता है उसके लिए न्यूनतम बनने की उम्र कितनी होती है? तो राष्ट्रपति बनने के लिए जो न्यूनतम उम्र होती है वो 35 ईयर होती है, ठीक है। 35 साल जो है राष्ट्रपति बनने के लिए न्यूनतम उम्र होती है। और अगर वेतन की बात की जाए तो वर्तमान में राष्ट्रपति को 5 लाख वेतन दिया जाता है, ठीक है। तो ये राष्ट्रपति से इम्पोर्टेंट क्वेश्चन थे जितने भी बन सकते थे वो हमने आपको बताए। तो चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। भारत के उपराष्ट्रपति। तो वर्तमान में भारत के वेंकैया नायडू उपराष्ट्रपति हैं, ठीक है। और ये तेरहवें नंबर के उपराष्ट्रपति हैं। कौन से नंबर के हैं? ये तेरहवें नंबर के उपराष्ट्रपति हैं। अच्छा, अब इनसे जो है कौन-कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं ये देखिए। तो उपराष्ट्रपति बनने के लिए जो है उम्र पहले कितनी होनी चाहिए? तो 35 साल उपराष्ट्रपति बनने के लिए उम्र होनी चाहिए, जो कि राष्ट्रपति में थी 35 साल और वो ही उपराष्ट्रपति में होगी 35 साल, ठीक है। अब उपराष्ट्रपति जो है किस अनुच्छेद के तहत बनाए जाते हैं? तो अनुच्छेद जो है आर्टिकल नंबर तिरसठ, तिरसठ के अनुसार जो है उपराष्ट्रपति बनाए जाते हैं। अच्छा, फर्स्ट उपराष्ट्रपति कौन थे भारत के? तो फर्स्ट जो उपराष्ट्रपति थे वो थे सर्वपल्ली राधाकृष्णन, ठीक है। ये भी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। और अगर वेतन की बात की जाए तो उपराष्ट्रपति पद का जो है कोई अलग से वेतन नहीं होता है, ठीक है। इन्हें जो है राज्यसभा के सभापति का वेतन दिया जाता है। जो उप-, उपराष्ट्रपति होते हैं, जो वेंकैया नायडू हैं वर्तमान में, तो यही जो है राज्यसभा के सभापति भी होते हैं, ठीक है। तो इन्हें जो वेतन है वो राज्यसभा के सभापति के अनुसार दिया जाता है। तो वर्तमान में जो उपराष्ट्रपति का वेतन है वो 4 लाख रुपए है, ठीक है, यही राज्यसभा के सभापति का है और यही उपराष्ट्रपति का है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। भारत के प्रधानमंत्री, तो वर्तमान में जो भारत के प्रधानमंत्री हैं वो हैं श्री नरेंद्र मोदी। ठीक है, अब इनसे कौन-कौन से क्वेश्चन बन सकते हैं ये देखिए। तो ये जो नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री हैं ये पंद्रहवें नंबर के प्रधानमंत्री हैं, क्योंकि ये क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि नरेंद्र मोदी जो है वो कौन से नंबर के प्रधानमंत्री हैं, तो ये पंद्रहवें नंबर के प्रधानमंत्री हैं। अच्छा, अब प्रधानमंत्री बनने की उम्र कितनी होनी चाहिए न्यूनतम? तो 25 वर्ष जो है प्रधानमंत्री बनने के लिए न्यूनतम उम्र होनी चाहिए, क्योंकि ये जो है प्रधानमंत्री बनते हैं ये लोकसभा के सदस्य होते हैं और लोकसभा के सदस्य बनने के लिए जो न्यूनतम उम्र होती है वो 25 साल होती है। ठीक है, इसीलिए प्रधानमंत्री बनने के लिए भी जो है उम्र 25 साल होनी चाहिए। अच्छा, जो फर्स्ट प्रधानमंत्री थे भारत के वो कौन थे? तो जवाहरलाल नेहरू प्रथम प्रधानमंत्री थे भारत के। ठीक है, अब किस आर्टिकल के तहत जो है प्रधानमंत्री की नियुक्ति की जाती है? तो आर्टिकल नंबर 75, आर्टिकल 75 के अनुसार जो है राष्ट्रपति प्रधानमंत्री की नियुक्ति करता है। ठीक है, तो ये थे प्रधानमंत्री से जितने भी क्वेश्चन बन सकते थे वो हमने आपको बताए। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत के रक्षा मंत्री कौन है? तो वर्तमान में भारत के रक्षा मंत्री जो हैं वो हैं राजनाथ सिंह। वर्तमान में राजनाथ सिंह भारत के रक्षा मंत्री हैं। ठीक है, अब यहाँ से ये क्वेश्चन ये बन सकता है कि भारत के प्रथम रक्षा मंत्री कौन थे? तो जो फर्स्ट जो डिफेंस मिनिस्टर थे वो थे बलदेव सिंह। ठीक है, ये क्वेश्चन आप लोग याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, और हाँ यहाँ पे ये देखिए जो रक्षा सचिव हैं वर्तमान में वो हैं अजय कुमार। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, भारत के गृह मंत्री कौन है? तो वर्तमान में अमित शाह जी भारत के गृह मंत्री हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, भारत के विदेश मंत्री कौन है? तो वर्तमान में डॉक्टर एस जयशंकर भारत के विदेश मंत्री हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत के वित्त मंत्री कौन है? तो निर्मला सीतारमण जो है वो वर्तमान में भारत की वित्त मंत्री हैं। ठीक है, और ये तो आप समझ ही गए होंगे कि वित्त मंत्री जो हैं इनका कार्य क्या होता है। तो भारत में जितना भी जो है पैसे से संबंधित जो भी होता है तो उसका जो रख रखाव से संबंधित तो वो जो है निर्मला सीतारमण जो है उसकी देखरेख करती हैं। ठीक है, और यहाँ पर जो ये था क्वेश्चन ऊपर का कि भारत के विदेश मंत्री, तो विदेश मंत्री का कार्य यही होता है कि जो विदेश के फैसले होते हैं और जो भी विदेश से संबंधित जो भी साइन किए जाते हैं, तो जो भी और समझौते होते हैं, तो उसमें जो है विदेश मंत्री उपस्थित होते रहते हैं और उन्हीं के द्वारा ये सब काम जो है किया जाता है। ठीक है, तो विदेश से संबंधित जो भी होता है वो विदेश मंत्री करते हैं और वित्त मंत्री जो है जो पैसे से संबंधित जो भी योजनाएँ वगैरह होती हैं और जो बजट पेश किए जाते हैं तो वो जो है वित्त मंत्री के कार्य होते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत के रक्षा मंत्री कौन है? भारत के शिक्षा मंत्री, सॉरी यहाँ पर शिक्षा मंत्री है। तो वर्तमान में रमेश पोखरियाल निशंक भारत के शिक्षा मंत्री हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, भारत के खेल मंत्री कौन है? तो वर्तमान में किरण रिजिजू भारत के खेल मंत्री हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत के सड़क परिवहन और राज्य मंत्री कौन है? तो नितिन गडकरी वर्तमान में भारत के सड़क परिवहन और राज्य मंत्री हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, भारत के रसायन और उर्वरक मंत्री कौन है? तो वर्तमान में भारत के रसायन और उर्वरक मंत्री हैं डॉक्टर वी सदानंद गौड़ा, ठीक है। ये जो है भारत के रसायन और उर्वरक मंत्री हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत की उपभोक्ता और खाद्य मंत्री कौन है? तो पीयूष गोयल जो है ये भारत के उपभोक्ता और खाद्य मंत्री हैं। आपको बता दें कि जो भारत के उपभोक्ता और खाद्य मंत्री थे वो थे रामविलास पासवान, लेकिन उनका जो है निधन हो गया है। तो उनके निधन के बाद जो है पीयूष गोयल को ये जो अतिरिक्त प्रभार दिया गया है उपभोक्ता और खाद्य मंत्रालय का, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, भारत के कृषि और किसान कल्याण मंत्री कौन है? तो वर्तमान में नरेंद्र सिंह तोमर भारत के कृषि और कल्याण किसान कल्याण मंत्री हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत के जनजातीय मामलों के मंत्री कौन हैं? तो अर्जुन मुंडा भारत के जनजातीय मामलों के मंत्री हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत के महिला एवं बाल विकास तथा कपड़ा मंत्री कौन है? तो स्मृति ईरानी जो है वर्तमान में भारत की महिला एवं बाल विकास तथा कपड़ा मंत्री हैं, ठीक है। ये क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। अगला क्वेश्चन है, भारत के स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्री कौन है? तो डॉक्टर हर्षवर्धन गौड़ा जो है भारत के स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्री हैं और ये जो है साथ ही साथ विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्री भी हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, भारत के भारत के सूचना एवं प्रसारण मंत्री कौन है? तो प्रकाश जावड़ेकर जो है वो भारत के सूचना एवं प्रसारण मंत्री हैं और ये साथ ही साथ पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्री भी हैं, ठीक है। तो जो प्रकाश जावड़ेकर हैं वो सूचना एवं प्रसारण मंत्री के साथ साथ पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्री भी हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत के रेल मंत्री कौन है? तो वर्तमान में भारत के जो रेल मंत्री हैं वो हैं पीयूष गोयल। और अभी हमने आपको बताया था कि जो पीयूष गोयल हैं उन्हें जो है उपभोक्ता और खाद्य मंत्रालय का भी कार्यभार सौंपा गया है, ठीक है। अब यहाँ पर बात आई है रेल मंत्री की, तो इससे रेल से, भारतीय रेल से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो कौन-कौन से क्वेश्चन बन सकते हैं वो आप लोग देखिए, ठीक है। सबसे पहले आप लोग ये देखिए कि जो ट्रेन थी भारत में सबसे पहले कब चलाई गई थी, ठीक है। तो ये चलाई गई थी 16 अप्रैल सोलह अप्रैल उन अट्ठारह सौ तिरपन को, ठीक है? सोलह अप्रैल अठारह सौ तिरपन को जो है प्रथम रेल भारत में चलाई गई थी। और ये कहाँ से कहाँ तक चलाई गई थी? तो ये जो है मुंबई से थाने के बीच चलाई गई थी। और जो मुंबई से थाने के बीच चली थी तो उसकी दूरी कितनी थी? तो वो जो है चौंतीस किलोमीटर का रास्ता था, ठीक है? कुल दूरी थी चौंतीस किलोमीटर की। अच्छा ये क्वेश्चन एक और इससे बनता है भारतीय रेल से कि जो ट्रेन चलाई गई थी वो किसके शासन काल में चलाई गई थी, ठीक है? तो लॉर्ड डलहौजी के टाइम पीरियड में जो है ये प्रथम रेल चलाई गई थी, ठीक है? अच्छा जो प्रथम रेल चली थी मुंबई से थाने के बीच तो इस ट्रेन का नाम क्या था? तो ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। तो इस ट्रेन का जो है नाम ब्लैक ब्यूटी था, ठीक है? ब्लैक ब्यूटी इस ट्रेन का नाम था, ठीक है? ब्लैक ब्यूटी इस ट्रेन का नाम था। अच्छा अब ट्रेन से क्वेश्चन ये भी बन सकता है कि ये जो है ट्रेन प्रथम थी, लेकिन विद्युत ट्रेन कब चली, ठीक है? भारत में जो है विद्युत रेल कब चली? तो वो तीन फरवरी 1925 को चली, ठीक है? प्रथम विद्युत रेल कब चली? तीन फरवरी 1925 को, ठीक है? तीन फरवरी 1925 को प्रथम विद्युत रेल चली। और ये कहाँ से कहाँ तक चली थी? ये चली थी मुंबई वीटी से कुर्ला के बीच, ठीक है? और इसका नाम क्या था? डेक्कन क्वीन, ठीक। और ये क्वेश्चन आपसे एक और बन सकता है इससे कि प्रथम जो है रेल मंत्री कौन थे? तो प्रथम जो रेल मंत्री थे वे थे जॉन मथाई, ठीक है? स्वतंत्र भारत के प्रथम रेल मंत्री जॉन मथाई थे, ठीक है? ये जो है क्वेश्चन जितने भी भारतीय रेल से बन सकते थे वो हमने आपको इसमें कवर किए। अब चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। और आपको बता दें कि ये जो पीयूष गोयल हैं वो वाणिज्य एवं उद्योग मंत्री हैं, ठीक है? ये हमने आपको बताया था। और ये जो है अगला क्वेश्चन कि रेलवे बोर्ड के अध्यक्ष, तो विनोद कुमार यादव जो है वर्तमान में रेलवे बोर्ड के अध्यक्ष हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत के कोयला मंत्री कौन है? तो वर्तमान में प्रहलाद जोशी भारत के कोयला मंत्री हैं। अगला क्वेश्चन है, पेट्रोलियम एवं प्राकृतिक गैस तथा इस्पात मंत्री कौन है? तो वर्तमान में धर्मेंद्र प्रधान पेट्रोलियम एवं प्राकृतिक गैस तथा इस्पात मंत्री हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत के जल शक्ति मंत्री कौन हैं? तो वर्तमान में गजेंद्र सिंह शेखावत भारत के जल शक्ति मंत्री हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत के कानून एवं न्याय मंत्री कौन है? तो वर्तमान में रविशंकर प्रसाद भारत के कानून एवं न्याय मंत्री हैं। अगला क्वेश्चन है, राज्यसभा के सभापति कौन हैं? तो हमने अभी आपको बताया था कि जो उपराष्ट्रपति होते हैं वो राज्यसभा के सभापति होते हैं। तो वर्तमान में वेंकैया नायडू जो है उपराष्ट्रपति हैं और यही राज्यसभा के सभापति हैं, ठीक है। उपसभापति की अगर बात की जाए तो हरिवंश नारायण सिंह वर्तमान में उपसभापति हैं राज्यसभा के, ठीक है। अब यहाँ पर बात आई है राज्यसभा की, तो राज्यसभा से कौन-कौन से क्वेश्चन बन सकते हैं वो आप लोग देखिए।
तो राज्यसभा सबसे पहले जो क्वेश्चन है वो है कि राज्यसभा का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम उम्र कितनी होनी चाहिए? तो राज्यसभा का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम उम्र जो है वो तीस साल होनी चाहिए, ठीक है। अब देखिए, राज्यसभा का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? तो राज्यसभा का जो कार्यकाल होता है वो छः वर्ष का होता है, ठीक है। और जो लोकसभा होता है उसका पाँच वर्ष का होता है, ठीक है। अब वर्तमान में सीटें कितनी हैं ये भी देख लीजिए। तो वर्तमान में जो है राज्यसभा में 245 सीटें हैं, ठीक है। 245 सीटें हैं वर्तमान में, और इसमें मैक्सिमम कितनी सीटें रह सकती हैं? तो 250 जो है मैक्सिमम सीटें इसमें रह सकती हैं। अच्छा, राज्यसभा से एक और क्वेश्चन बनता है जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि राज्यसभा जो है किस अनुच्छेद के तहत आता है, ठीक है। तो अनुच्छेद 80 के तहत जो है राज्यसभा का निर्माण किया गया है, ठीक है। राज्यसभा का अगर आर्टिकल पूछा जाए तो आप बता देंगे 80, ठीक है। अनुच्छेद 80 के तहत जो है राज्यसभा आता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि लोकसभा के अध्यक्ष कौन हैं? तो वर्तमान में ओम बिरला जो है वो लोकसभा के अध्यक्ष हैं, ठीक है। अच्छा, अब लोकसभा की बात यहाँ पर आई है तो लोकसभा से कौन-कौन से क्वेश्चन बन सकते हैं ये आप लोग देखिए। तो पहला जो क्वेश्चन लोकसभा से बनता है वो ये है कि लोकसभा का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम उम्र कितनी होनी चाहिए? तो लोकसभा का अध्यक्ष बनने के लिए न्यूनतम जो उम्र है वो है 25 वर्ष, ठीक है। राज्यसभा में 30 वर्ष था और इसमें 25 वर्ष है। और लोकसभा का जो सदस्य का कार्यकाल होता है वो कितना होता है? तो वो होता है फाइव ईयर का, ठीक है, पाँच वर्ष का कार्यकाल होता है। राज्यसभा में हमने अभी आपको बताया कि वो छः वर्ष का होता है। अगर सीट की बात की जाए तो वर्तमान में लोकसभा में 545 सीटें हैं और मैक्सिमम जो है वो पाँच सौ बावन सीटें रह सकती हैं, ठीक है। अब इससे अगर एक और क्वेश्चन ये बनता है कि आर्टिकल किस आर्टिकल के तहत लोकसभा है, तो आर्टिकल इक्यासी, एट्टी वन, ठीक है, एट्टी वन आर्टिकल के तहत जो है लोकसभा का निर्माण किया गया है, ठीक है। एक बात और आपको बता दें कि जो राज्यसभा होता है वो उच्च सदन होता है और जो लोकसभा होता है वो निम्न सदन होता है, ठीक है। अब चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पर आप लोग ये और देख लीजिए थोड़ा कि लोकसभा की महासचिव कौन है, तो स्नेहलता श्रीवास्तव जो है लोकसभा की महासचिव है, ठीक है। अब लोकसभा में विपक्ष के नेता कौन है, तो अधीर रंजन चौधरी जो है वो विपक्ष के नेता हैं, ठीक है। पक्ष के नेता की अगर पूछा जाए तो नरेंद्र मोदी जो है वो पक्ष के नेता हैं, ठीक है। ये थे लोकसभा से जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं वो सारे के सारे हमने आपको जो है अभी कवर कराए। अगला क्वेश्चन है, सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश कौन है? तो वर्तमान में जस्टिस शरद अरविंद बोबड़े जो है वो सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश हैं, ठीक है। अब यहाँ पर बात आई है सर्वोच्च न्यायालय की, तो इससे कौन-कौन से क्वेश्चन बन सकते हैं ये आप लोग देखिए। सबसे पहला जो है कि आर्टिकल, तो आर्टिकल 124 के तहत वन टू फोर, एक सौ चौबीस के तहत जो है सर्वोच्च न्यायालय का निर्माण किया गया है, ठीक है। अब इसमें न्यायाधीश कितने होते हैं, ये भी क्वेश्चन कभी-कभी पूछ लिया जाता है। तो वर्तमान में जो है तैंतीस प्लस वन, ठीक है, जो तैंतीस होते हैं वो न्यायाधीश होते हैं और प्लस वन का मतलब एक मुख्य न्यायाधीश, तो कुल मिलाकर के चौंतीस जो है इसमें न्यायाधीश होते हैं, ठीक है। अब अगर यहाँ पर एक क्वेश्चन और पूछा जाता है कि जो है मैक्सिमम एज यानी कि मुख्य न्यायाधीश की अधिकतम उम्र कितनी हो सकती है, तो पैंसठ वर्ष, ठीक है, सिक्सटी फाइव ईयर जो है सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की उम्र होती है, ठीक है। और अगर वेतन आपसे पूछा जाए तो जो मुख्य न्यायाधीश होते हैं उन्हें वेतन दिया जाता है दो लाख अस्सी हज़ार, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, भारत के पहले लोकपाल हैं, तो जस्टिस पिनाकी चंद्र घोष भारत के पहले लोकपाल हैं, ठीक है। अब अच्छा, ये लोकपाल जो है तो इनका कार्य क्या होता है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और आप लोग जो है ये कन्फ्यूजन में मत रहना कि भारत के पहले लोकपाल जस्टिस पिनाकी चंद्र घोष हैं, ठीक है। पहले लोकपाल तो ये हैं और वर्तमान में भी जस्टिस पिनाकी चंद्र घोष ही भारत के लोकपाल हैं, ठीक है। तो पहले लोकपाल अगर पूछा जाए तो भी जस्टिस पिनाकी चंद्र घोष और वर्तमान में भी जो है जस्टिस पिनाकी चंद्र घोष ही भारत के लोकपाल हैं। अगला क्वेश्चन है, और हाँ आपको हम ये बता रहे थे कि जो लोकपाल होते हैं उनका कार्य क्या होता है, आप लोग नहीं समझ पा रहे होंगे कि लोकपाल होता क्या है, ठीक है। तो जो सरकारी अधिकारी होते हैं, ठीक है, उनके विरुद्ध भ्रष्टाचार के जो आरोप लगाए जाते हैं तो उनकी जांच जो है वो भारत के लोकपाल करते हैं, ठीक है। अब आप जो है समझ गए होंगे कि लोकपाल क्या होते हैं और इनका कार्य क्या होता है, ठीक है। सरकारी अधिकारियों के विरुद्ध भ्रष्टाचार के आरोपों की जो है ये जांच करते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, भारत के महान्यायवादी कौन है? तो वर्तमान में के के वेणुगोपाल जो है भारत के महान्यायवादी हैं। अब यहाँ पर बात आई है महान्यायवादी की, तो महान्यायवादी से काफ़ी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। सबसे पहला जो है वो आर्टिकल, तो आर्टिकल छिहत्तर सेवेंटी सिक्स के तहत जो है महान्यायवादी की नियुक्ति की जाती है, ठीक है। और इससे कौन सा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है, ये देखिए, जो भारत का महान्यायवादी है वो जो है सर्वप्रथम भारत सरकार का विधि अधिकारी होता है, ठीक है, ये आप लोग जो है याद रखिएगा। और इसकी जो नियुक्ति है वो कौन करता है, तो भारत के राष्ट्रपति जो है महान्यायवादी की नियुक्ति करते हैं, ठीक है। और ये जो है जो राष्ट्रपति होते हैं उन्हीं के प्रसाद पर्यंत तक जो है ये कार्य करते हैं, ठीक है। और जो महान्यायवादी है उनसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन ये भी एक बनता है कि ये जो महान्यायवादी होते हैं ये संसद व मंत्रिमंडल के सदस्य नहीं होते हैं, लेकिन फिर भी ये किसी भी सदन में जो है बोल सकते हैं, ठीक है। ये आपको जो है इसकी जानकारी पता होनी चाहिए थी। अगला क्वेश्चन है, भारत के भारत के थल सेना प्रमुख कौन है? तो वर्तमान में मनोज मुकुंद नरवणे जो है वो भारत के थल सेना प्रमुख हैं, ठीक है। और ये कौन से नंबर के हैं? ये अट्ठाईसवें नंबर के हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत के वायुसेना प्रमुख कौन है? तो वर्तमान में आर के एस भदौरिया जो है भारत के वायुसेना प्रमुख हैं और ये कौन से नंबर की हैं? ये छब्बीसवें नंबर के हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, भारत के नौसेना प्रमुख कौन है? तो वर्तमान में एडमिरल करमबीर सिंह भारत के नौसेना प्रमुख हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत के पहले सीडीएस कौन बने? ठीक है, तो वर्तमान में जो है भारत के पहले सीडीएस बने हैं वो हैं बिपिन रावत, ठीक है। यहाँ पर सीडीएस आया तो सीडीएस का फुल फॉर्म क्या होता है? तो इसका फुल फॉर्म होता है चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ, ठीक है। क्या होता है? चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ, ये आप लोग याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत के मुख्य सूचना आयुक्त कौन है? तो वर्तमान में बिमल जुल्का जो है भारत के मुख्य सूचना आयुक्त हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है? तो वर्तमान में सुनील अरोड़ा जो है वो भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक कौन है? तो वर्तमान में भारत के जो नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक हैं वो हैं गिरीश चंद्र मुर्मू, ठीक है। ये जो है भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक हैं। अगला क्वेश्चन है, नीति आयोग के अध्यक्ष कौन है? तो वर्तमान में जो है नीति आयोग के अध्यक्ष हैं वो हैं नरेंद्र मोदी, ठीक है। आपको बता दें जो कि प्रधानमंत्री होते हैं वो नीति आयोग के अध्यक्ष होते हैं, ठीक है। तो नरेंद्र मोदी जो है वर्तमान में नीति आयोग के अध्यक्ष हैं। अब यहाँ पर नीति आयोग की बात आई है तो नीति आयोग से कौन-कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं वो आप लोग देखिए। सबसे पहला जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो है कि नीति आयोग की स्थापना कब हुई? तो एक जनवरी, एक जनवरी 2015, ठीक है, एक जनवरी 2015 को नीति आयोग की स्थापना हुई। अब नीति आयोग का फुल फॉर्म क्या होता है, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो नीति आयोग का फुल फॉर्म होता है national institution for transforming India, ठीक है, ये नीति आयोग का फुल फॉर्म होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, नीति आयोग के उपाध्यक्ष, तो राजीव कुमार वर्तमान में नीति आयोग के उपाध्यक्ष हैं। अगला क्वेश्चन है, नीति आयोग के सीईओ, तो वर्तमान में अमिताभ कांत नीति आयोग के सीईओ हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, सातवें वेतन आयोग के अध्यक्ष कौन हैं? तो वर्तमान में अशोक कुमार माथुर सातवें वेतन आयोग के अध्यक्ष हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन हैं? तो एन के सिंह वर्तमान में पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष हैं।
अगला क्वेश्चन है, लोक लेखा समिति के अध्यक्ष कौन है? तो अधीर रंजन चौधरी जो है वो वर्तमान में लोक लेखा समिति के अध्यक्ष हैं। अगला क्वेश्चन है, और दोस्तों आपको बता दें कि ये जो है आने वाले हर एक एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है, तो आप लोग जो है इसे अच्छे से याद कर लीजिएगा। और आपका जो इंटरव्यू आने वाला है स्टेनोग्राफर का, उसके पॉइंट ऑफ व्यू से भी ये जो क्वेश्चन है बहुत ही इंपॉर्टेंट होंगे, क्योंकि इंटरव्यू में इस तरह से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। और दोस्तों अगर वीडियो पसंद आ रहा हो तो इसे लाइक जरूर करते जाइएगा। अगला क्वेश्चन है, केंद्रीय फिल्म प्रमाणन बोर्ड के अध्यक्ष कौन है? तो प्रसून जोशी जो है वो केंद्रीय फिल्म प्रमाणन बोर्ड के अध्यक्ष हैं। अगला क्वेश्चन है, आरबीआई के गवर्नर कौन है? तो शक्तिकांत दास जो है वर्तमान में आरबीआई के गवर्नर हैं। और ये कौन से नंबर के हैं? ये पच्चीसवें नंबर के हैं, ठीक है। अब यहाँ पर बात आरबीआई की आई है तो आरबीआई से कौन-कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं वो आप लोग देखिए। सबसे पहला जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो है कि आरबीआई की स्थापना कब हुई? तो आरबीआई की स्थापना हुई है एक अप्रैल 1935 को, ठीक है। एक अप्रैल 1935 को आरबीआई की स्थापना हुई है और इसकी स्थापना जब हुई थी तब इसका हेडक्वार्टर था कलकत्ता में, ठीक है। और वर्तमान में जो इसका हेडक्वार्टर है वो है मुंबई में, ठीक है। तो ये आरबीआई से क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता था। अगला क्वेश्चन है, एसबीआई के प्रमुख कौन हैं? तो वर्तमान में दिनेश कुमार खारा जो है वो एसबीआई के प्रमुख हैं, ठीक है। अब एसबीआई से कौन सा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है? तो स्थापना का, कि एसबीआई की स्थापना कब हुई? तो एसबीआई की स्थापना जो है वो एक जुलाई 1955 को हुई, ठीक है। एक जुलाई 1955 को जो है एसबीआई की स्थापना हुई और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? तो इसका हेडक्वार्टर मुंबई में है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, सेबी के अध्यक्ष कौन है? तो अजय त्यागी जो है वो सेबी के अध्यक्ष हैं। कौन है? अजय त्यागी जो है वो सेबी के अध्यक्ष हैं। अगला क्वेश्चन है, विश्व बैंक के अध्यक्ष कौन हैं? तो डेविड मालपास विश्व बैंक के अध्यक्ष हैं। अब विश्व बैंक से आपसे एक और क्वेश्चन बन सकता है कि विश्व बैंक की स्थापना कब हुई है? तो विश्व बैंक की स्थापना जो है वो 1944 में हुई है, ठीक है। अगर हेडक्वार्टर आपसे पूछा जाए तो विश्व बैंक का जो हेडक्वार्टर है वो वॉशिंगटन डीसी यानी अमेरिका में है, ठीक है। ये क्वेश्चन आपसे विश्व बैंक से बन सकते था। अगला क्वेश्चन है, इसरो के अध्यक्ष कौन हैं? तो के सिवान वर्तमान में इसरो के अध्यक्ष हैं। अब बात यहाँ पर इसरो की आई है तो सबसे पहले आप ये देखिए कि इसरो की स्थापना कब हुई। तो 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को इसरो की स्थापना हुई, ठीक है। और इसका जो हेडक्वार्टर है वो है बेंगलोर में। और इसकी स्थापना की किसने थी? तो विक्रम अम्बलाल साराभाई ने जो है इसरो की स्थापना की थी, ठीक है। अब इसरो है क्या, आप लोग ये भी जान लीजिए। तो भारतीय अंतरिक्ष एजेंसी जो है वो इसरो है, ठीक है। जिस तरह से अमेरिका की जो अंतरिक्ष एजेंसी होती है नासा, उसी तरह से जो हमारे भारत की अंतरिक्ष एजेंसी है वो है इसरो, ठीक है। इसरो का फुल फॉर्म क्या होता है ये भी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। तो इसरो का फुल फॉर्म होता है इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है, ये इसरो का फुल फॉर्म होता है। अगला क्वेश्चन है, डीआरडीओ के अध्यक्ष कौन है? तो वर्तमान में जी सतीश रेड्डी डीआरडीओ के अध्यक्ष हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, बीसीसीआई के अध्यक्ष कौन है? तो सौरभ गांगुली जो है वो बीसीसीआई के अध्यक्ष हैं। अब यहाँ पर बीसीसीआई की बात आई तो बीसीसीआई की स्थापना कब हुई थी, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो 1928 में, ठीक है, ये आप लोग याद रखिएगा कि 1928 में बीसीसीआई की स्थापना की गई थी। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? तो इसका हेडक्वार्टर जो है वो मुंबई में है। और अगर आपसे फुल फॉर्म पूछा जाए कि बीसीसीआई का फुल फॉर्म क्या होता है तो आप लोग बता दीजिएगा the board of control for cricket in India, ठीक है, the board of control for cricket in India, ये होता है बीसीसीआई का फुल फॉर्म। अगला क्वेश्चन है, बीसीसीआई के सचिव कौन है? तो जय शाह जो है वर्तमान में बीसीसीआई के सचिव हैं। अगला क्वेश्चन है, बीसीसीआई के सीईओ कौन है? तो हेमांग अमीन अंतरिम जो है वो वर्तमान में बीसीसीआई के सीईओ हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आईसीसी के चेयरमैन कौन है? तो इमरान ख्वाजा, इमरान ख्वाजा जो है वो वर्तमान में आईसीसी के चेयरमैन हैं। अब यहाँ पर आईसीसी की बात आई है तो आईसीसी की स्थापना जो है वो 1909 में हुई थी और इसका जो हेडक्वार्टर है वो है यूएई दुबई में, ठीक है। और आईसीसी का अगर फुल फॉर्म पूछा जाए तो इसका फुल फॉर्म है द इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र संघ यूएनओ के महासचिव कौन है? तो एंटोनियो गुटेरस जो है वो संयुक्त राष्ट्र संघ यानी यूएनओ के महासचिव हैं। अगला क्वेश्चन है, तो दोस्तों ये 52 क्वेश्चन थे मोस्ट इंपॉर्टेंट कि कौन क्या है, इसमें हमने सभी को कवर किया है और उनसे रिलेटेड जितने भी फैक्ट बन सकते थे वो हमने सब के सब आपको इस वीडियो में बताए हैं, ठीक है। तो ये जो है आपका करंट अफेयर के साथ साथ जीके का भी पार्ट आपका कवर हुआ, स्टैटिक जीके का, ठीक है। तो अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा। और दोस्तों एक और बात आपसे कहनी थी कि जो जिन स्टूडेंट जो कि स्टेनो के हैं तो उनका जैसे ही इंटरव्यू होते जाएँ तो वो जो है स्टूडेंट कमेंट के माध्यम से जो उनसे जो भी क्वेश्चन पूछे जाएं वो शेयर करिए, ठीक है, जिससे कि और भी जो अभ्यर्थी हैं उन्हें थोड़ा गाइडेंस मिल सके। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करिए और अगर चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.